हेलो दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हो आप सब। आपका भाई हाजिर है नई वैकेंसी के साथ। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि आज जो वैकेंसी आ रही है वो आ रही है रिलायंस की तरफ से, और रिलायंस का नाम किसने नहीं सुना, टॉप की कंपनी है मेरे भाई। वीडियो को पूरा देखिएगा, कोई भी बंदा अप्लाई कर सकता है। अगर आपने ग्रेजुएशन किया है किसी भी ब्रांच में तो आप यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। तो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक से आपका कुछ जाता नहीं है, लेकिन हमको डबल मोटिवेशन मिलता है ऐसे बेहतरीन वीडियो बनाने का। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में जो घंटी का आइकन है उसको दबा दीजिए, ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। और आपका भाई इस चैनल पे इंजीनियरिंग जॉब अपडेट लाता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं मेरे भाई, यहाँ पे जो वैकेंसी आ रहा है वो आ रहा है रिलायंस की तरफ से। ग्लोबल कॉर्पोरेशन सिक्योरिटी का ये रिलायंस के अंडर ही ये वर्क करता है, ठीक है। यहाँ पे जो वैकेंसी निकल रखा है वो निकल रखा है सिक्योरिटी स्पेशलिस्ट का, यहाँ पे वैकेंसी निकल रखा है। मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा, प्लस आपको बताऊंगा कि फॉर्म को अप्लाई कैसे करना है, वो भी प्रोसेस हम इसी वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आपकी एज 24 से लेकर 30 साल के बीच में है तो आप अप्लाई कर पाएंगे। एज क्राइटेरिया जो काउंट होगा वो 31 अक्टूबर 2021 तक काउंट होने वाला है, ठीक है मेरे भाई। क्वालिफिकेशन की बात करें यहाँ पे, अगर आपने ग्रेजुएशन किया है, ठीक है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ग्रेजुएशन के अंदर मिनिमम 50% मार्क्स यहाँ पे मांगे गए हैं। अगर आपने बी बी टेक किया है तो आप अप्लाई कर पाएंगे। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, वीडियो को पूरा देखिएगा। यहाँ पे नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जब आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाता है तो आपको यहाँ पे फाइनल ईयर का मार्कशीट पूरा रिक्वायर्ड होगा, यहाँ पे आपको चाहिएगा, ठीक है, फाइनल सिलेक्शन के लिए, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने हाइट भी मांग रखा है, मिनिमम हाइट यहाँ पे आप देख सकते हैं 5 फीट 10 इंच यहाँ पे मेल की होनी चाहिए, फीमेल की यहाँ पे 5 फीट 8 इंच यहाँ पे होनी चाहिए। हाइट का थोड़ा इशू रह सकता है मेरे भाई, यहाँ पे जो हाइट मांगा है तो वो मांगा है, मैं क्या बोलूँ इसके बारे में, ठीक है। प्रेफरेंस यहाँ पे बोला गया है एनसीसी कैंडिडेट है, जो स्पोर्ट्स पर्सन है, ठीक है, जिन्होंने डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और नेशनल लेवल पे खेला है, वो बंदों को प्रेफरेंस दिया जाएगा। प्रेफरेंस देने का मतलब ये नहीं है कि इनको लिया ही जाएगा, लेकिन इनको प्रेफरेंस दिया जाएगा, सारे लोग अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है मेरे भाई। तो टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें मेरे भाई, यहाँ पे आप फोर पी इवैल्यूएशन मैथोलॉजी यहाँ पे लगने वाली है। यहाँ पे 4 राउंड आपके होंगे, उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपका सिलेक्शन हो जाएगा। पहला जो राउंड होने वाला है वो आपका प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा, जिसमें आपका सीबीटी होगा, जिसमें रीजनिंग, मैथमेटिक्स ये सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। दूसरा जो होने वाला है जो पर्सनल आपका प्रोफाइलिंग आपका होने वाला है। तीसरा आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा। चौथा आपका होने वाला है फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा। फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के अंदर आपसे 2-3 किलोमीटर आपको दौड़ाया जाएगा। इस सब कुछ चीज़ आपसे होने वाली है, ठीक है। अब बात आती है अप्लाई कैसे करने हैं, ठीक है। अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस बता दूंगा आपको। यहाँ पे आपकी जो जॉब रहने वाली है वो परमानेंट जॉब रहने वाली है। यहाँ पे ठीक है, 2018, 2019, 2020 कोई भी बंदा बैच अप्लाई कर पाएगा, ठीक है। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, अगर आपकी ब्रांच इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल या सिविल कोई सी भी है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अच्छी अपॉर्चुनिटी है मेरा भाई, मिस मत करिए, अप्लाई जरूर कर दीजिए। और बात आती है अब अप्लाई कैसे करना है, यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं लॉगिन का बटन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। डिस्क्रिप्शन में आपको इस वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, आप डायरेक्टली वहाँ पे क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करके मेरे भाई यहाँ पे एक न्यू टैब ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। यहाँ पे एक न्यू टैब ओपन हो चुका है, तो आपको अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, आपको यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट पे आपको क्लिक करना पड़ेगा, राइट करना पड़ेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे फर्स्ट नेम लिखना है, लास्ट नेम लिखना है, ईमेल एड्रेस लिखना है आपके आपको, ठीक है। आपको अपना मोबाइल नंबर, आपको पासवर्ड सेलेक्ट करना है, ठीक है, मिनिमम एट करेक्टर का। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं वही पासवर्ड आपको कंफर्म करना है। यहाँ पे जो कैप्चा कोड दे रखा है उसको आपको यहाँ पे डाल देना है। डालने के बाद यहाँ पे रजिस्टर कर लेना है। जैसे आप रजिस्टर पे क्लिक करेंगे, जो आपने मेल आईडी डाला उस मेल आईडी पे एक मेल आने वाला आपको, उस मेल आईडी को आपको कंफर्म कर देना है। जो मेल आएगा उसको कंफर्म करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं साइड में आपको लॉगिन का बटन दिख रहा है मेरे भाई, यहाँ पे लॉगिन का बटन दिख रहा है। आपको अपना ईमेल आईडी, आपको पासवर्ड या कैप्चा कोड यहाँ पे डाल के आपको लॉगिन कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे लॉगिन करेंगे डायरेक्टली आप अप्लाई कर पाएंगे। सिंपल सा प्रोसेस है मेरे भाई, आप आराम से अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है मेरे भाई। अच्छी अपॉर्चुनिटी है तो मिस मत करिए, अप्लाई कर दीजिए। सैलरी आपको काफ़ी बढ़िया रहने वाला है मेरे भाई, और लाइक एक गवर्नमेंट जॉब जैसा ही आपको रहने वाला, फैसिलिटी भी बहुत सारी आपको मिलेगी, ठीक है मेरे भाई। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड है, एंड कमेंट करके जरूर बताइए आप कौन सी जॉब सर्च कर रहे हैं, ताकि वो जॉब आपके लिए हम ला सकें। And WhatsApp, Telegram, LinkedIn, Facebook से जुड़ने के लिए हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, आप डायरेक्टली वहां पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं मेरे भाई। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।